चलते चलते अचानक बंद हो गया, कंप्रेसर भी 100% फुल है, फिर भी स्टार्ट नहीं होता है। तो ऐसी समस्या के लिए हमें क्या-क्या देखना है, क्या-क्या चेक करना है, तो हम आज आपको इस वीडियो में यही बताने वाले हैं। तो पहले तो हम देखते हैं पंप हमारा ठीक ठाक से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, और इसका कंप्रेसर भी चेक करते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे फुल बैकअप मार रहा है, है देख देखिए हमारा कंप्रेसर भी ठीक है। तो फिर हम यहाँ पे डीजल लाइन को चेक करते हैं और डीजल लाइन में कोई समस्या है तो तभी हम आपको बताने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पे हम इसका देखते हैं पंप हमारा डीजल दे रहा है कि नहीं दे रहा है। तो ऐसी के लिए हम हैंडल से घुमा के दिखवाते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे तेल नहीं आ रहा है और बंद ऑन ऑफ करने में तेल मारता है। तो इसमें अब देखा जाए, देखिए ऑन ऑफ करना पड़ता है तो इन तेल डीजल देने लगता है। तो इसका मतलब इसी जो fuel pump है इसमें ही कुछ समस्या हो सकती है। तो पहले हम fuel pump को यहाँ से हटाएंगे। इसको ओपन करने के लिए यहाँ पे, और हमारे ये जो पाइप लगा हुआ है डीजल वाला, ये देख सकते हैं यहाँ पे फिल्टर भी नहीं, डायरेक्ट ही टू लाइन बंधी है। तो यहाँ पे हम इसको कपड़े पे खोलेंगे। तो यहाँ में हमें डाउट दिख रहा है कि इसका हमें लग रहा है कि नीचे वाला जो मेन पंप स्प्रिंग जो मोटा-मोटा होता है यहाँ पे पड़ा होता है, तो वो कभी-कभी टूट जाता है। तो अचानक चलते-चलते इंजन बंद होने के चांसेस रहते हैं। तो पहले हम ओपन करते तब हम आपको पूरा संपूर्ण बताने का प्रयास करते हैं क्या इसमें समस्या थी। तो देख सकते हैं मैंने इतना निकाल लिया है, इसको हम निकालेंगे नहीं, इसको थोड़ा फिटिंग करने के लिए, क्योंकि वो अंदर गरौरी और रॉड आपस में अभी भी फिक्स लगे हुए हैं। तो इसको हम ऐसे ही छोड़ते हैं। इसका आप देख सकते हैं अब पूरा सिस्टम जो निकाला गया है ये देख सकते हैं यहाँ पे, ये सिस्टम इसका मेन जो पंप स्प्रिंग होता है ये तीन टुकड़ों में बट गया है। तो इससे एलिमेंट जो रॉड होती है ये, तो ये नीचे की तरफ नहीं आ पाती है, नीचे की तरफ आएगी नहीं तो तेल आपस में ऊपर की तरफ प्रेशर नहीं देगा। तो हम नया ये स्प्रिंग मंगवाए हैं, तो थोड़ा इसको गर्म करके हम थोड़ा कच्चा करेंगे, क्योंकि अभी हम नया स्प्रिंग ये डाले थे, ये टूट गया बहुत जल्दी 30-40 घंटों में। तो इसको गर्म करते हैं, गर्म करने के बाद में इसको फिट करते हैं। तो पहले आग में डाल के इसको गर्म करते हैं।
गर्म करने में ये हमसे एक गलती हुई थी कि ये ख़राब हो गई थी गर्म करने में। तो देख सकते हैं ये हमने गर्म करने के बाद में इस स्प्रिंग का टेम्पर हमारा चला गया, क्योंकि ज़्यादा गर्म हो गई थी, थोड़ा गर्म करना था कच्चा और ज़्यादा गर्म। तो ये हम मौके पे हम इसको वाल स्प्रिंग का जो अंदर स्प्रिंग लगा होता है वाल स्प्रिंग में, तो अंदर वाला स्प्रिंग इस जगह पे हम अचानक अपने काम में ले सकते हैं इमरजेंसी टाइम में। तो हम ये वाल स्प्रिंग डालेंगे क्योंकि वो हमारा स्प्रिंग ख़राब हो गया था और मौके पे हम खेत में कहीं पे थे तो वहाँ से थोड़ी दुकान भी दूरी पे पड़ रही थी, तो ये सामान हमारे पास मौजूद था। तो इस तो हम इससे ही इस पंप को फिटिंग करेंगे ताकि आप लोग भी इमरजेंसी में इस टाइप की समस्या का समाधान कर सकें। वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर करना और वीडियो सब्सक्राइब। ये कट जो लगा बता रहे हैं हम, तो ये आपको वैसे ही फिट करना है जैसे हमारा पुराना पंप में फिट था और जैसे आप निकाले हैं वैसे ही उसे लगा दें। तब आपको ऐसा जैसे ही आपका इंजन चल रहा था वैसे ही अपनी जगह पे स्थिर चलने लगेगा। तो इसको ढक्कन दाबने के बाद थोड़ा ये लूज होता है स्प्रिंग, और स्प्रिंग अच्छा काम करता है और कभी टूटता भी नहीं इतना जल्दी है। तो ऐसे ही अगर बार बार स्प्रिंग कोई टूट रही हो तो यहाँ पे वाल स्प्रिंग को आप यूज कर सकते हैं और ये इतना जल्दी टूटेगा भी नहीं। ये डस्ट कवर स्प्रिंग इसको भी लगाएंगे और यहाँ पे हम इसको फिट करते हैं। फिर देखते हैं अगर कोई दूसरी समस्या है तो वो भी देखेंगे। और यहाँ पे हमारा ये सीट पे पंप आ गया है और ये पंप हम टंकी में लगा देंगे। तो हम इसको टाइट करते हैं, फिर हम आपको चेक करके बताते हैं। तो ये हमारा टाइट हो चुका है पूरा fuel pump, और यहाँ पे भी हमने टाइट हो गया है। तो यहाँ से हम एयर को निकालेंगे, देख सकते हैं एयर निकालने ये देख लिए हमने अब डीजल डलवाया है टंकी में। अब डायरेक्ट टू डायरेक्ट डायरेक्ट यहाँ पे एयर निकलवाएंगे ताकि ये डीजल अपना पंप उठा सके। ये हमारा एयर निकल चुका है, आप देख सकते हैं। इसको दस नंबर चाबी से इसको टाइट कर दें अच्छे से ताकि यहाँ से दोबारा लीकेज ना हो।
तो हम इसको हैंडल से घुमाएंगे, फिर देखते हैं ते, तेल का प्रेशर बना या नहीं। तो आप देख सकते हैं ये हमारा पंप उसी जगह पे अपना काम करने लगी है, उतनी ही राउंड में। अब बंद करने में तेल बंद होता है और खोलने में ऑन होता है। तो इसको हम टाइट करेंगे, फिर इंजन को Starting करवाएंगे विद पानी पे चेकिंग करके, तब हम मैं आपको दूंगा। वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिएगा। आप देख सकते हैं ये हमारा इंजन स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पे पानी भी पहले ही हैंडल में उठा लिया। देख सकते हैं जिस जगह पे पानी गिर रहा, पानी यहाँ पे था नहीं, वो बाहर से लाए थे।